Hello everyone, welcome to Breaktime Classes। इस वीडियो में हम भारत के दर्रों का Part-2 करेंगे। इससे पहले एक पार्ट हो गया था जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है, वहां से जाके आप देख सकते हैं। तो लाइट चली गई थी इसलिए दूसरा वाला पार्ट नहीं आ पाया था। पिछले वीडियो में हमने लद्दाख के सारे पासेस देखे थे, जम्मू कश्मीर के और यहाँ पे हिमाचल प्रदेश के पास देखे थे। आज हम बाकी के पासेस देखेंगे। सबसे पहले उत्तराखंड से शुरुआत करते हैं। तो मेजर यहाँ पे 5 पासेज हैं और सबके नाम किसी न किसी रूप में थोड़ा, अ, धार्मिक रूप से जुड़े हुए हैं, जैसे लिपुलेख, नीतीला, मानाला। इससे थोड़ा साउंड कर रहा है कि कुछ धार्मिक नाम होंगे तो ना याद करने में आसानी होगी। तो यहाँ आपको पता है ये नेपाल वाला रीजन है, इधर है तिब्बत यानी चाइना वाला रीजन। पहला पास है लिपुलेख पास। लिपुलेख पास जो है इस रास्ते से हम तिब्बत में भी जा सकते हैं, इसी रास्ते से हम नेपाल भी जा सकते हैं। तो ये ट्राई जंक्शन पे है भारत, चाइना और नेपाल के। इसी रास्ते से जो कैलाश मानसरोवर की यात्रा होती है वो, अ, की जाती है। वैसे बहुत रास्ते हैं, लेकिन जैसे यहाँ से सिक्किम होके भी जा सकते हैं, लेकिन इस रास्ते से जाना आसान होता है, जल्दी पहुँच जाते हैं, इसलिए लिपुलेख दर्रे से होकर जाते हैं। और लिपुलेख दर्रे में अभी कुछ दिन पहले जो नेपाल दावा कर रहा था ये मेरे रीजन में है, तो यही लिपुलेख दर्रे की बात हो रही थी। इधर ही, अ, इधर वाले रीजन को अपना कह रहा था, काला पानी वाला जो एरिया है। उसके बाद अगला जो पास है नीतीला। नीतीला के थ्रू भी यहाँ पे जितने पासेस हैं सब हमें कनेक्ट करते हैं तिब्बत वाले रीजन से। नीतीला पास के थ्रू हम जा सकते हैं इंडिया से कहाँ पे, तिब्बत वाले रीजन में। तो ये हो गया नीतीला पास। इसे बंद कर दिया गया था 1962 वाला जो वॉर हुआ था इंडिया चाइना के बीच में, उसके बाद इसे बंद कर दिया गया था नीतीला को। उसके बाद अब शायद ये फिर से खोल दिया गया है नीतीला। फिर आता है मानाला पास। मानाला पास में हमेशा बर्फ़ जमी रहती है, कुछ टाइम के लिए केवल खुलता है, तो ये भी भारत और तिब्बत के बीच में रास्ता प्रदान करता है मानाला पास। फिर आता है यहाँ पर मुलिंगला, क्योंकि ये जो मानाला है बहुत ऊंचाई पर, इसका एलिवेशन बहुत ऊंचा है, इसलिए यहाँ पे, अ, बर्फ़ जम जाती है, रास्ता बंद हो जाता है। फिर है मुलिंगला, तो ये गंगोत्री के उत्तर में स्थित है मुलिंगला पास। तो ये हो गए इतने पास। एक और पास है बीच में जो कि यहाँ पे मिलाम घाटी और पिंडार घाटी, मिलाम और पिंडार घाटी को जोड़ता है। कौन सा पास? ट्रेल पास, ट्रेल पास। तो ये आपको पांचों पास याद रखने हैं। ज़्यादातर इस तरह से क्वेश्चन आते हैं कि इनमें से कौन सा पास उत्तराखंड में नहीं है, तो मुलिंगला, मानाला, नीतीला, लिपुलेख और ट्रेल है, बाकी जो होंगे वो नहीं है। बाकी छोटे-छोटे पासेस हो सकते हैं, लेकिन मेजर यही एग्जाम में पूछे जाते हैं। अगला राज्य लेंगे सिक्किम। सिक्किम में दो ही, अ, मेजर हैं जो दर्रे हैं, पहला है नाथुला, दूसरा है जेलेपला। नाथुला के थ्रू इसके लिए इंपॉर्टेंट है, पूछा जा सकता है कि इससे ही पहले जो सिल्क रोड थी यहीं से गई थी, सिल्क रोड, जो कि तिब्बत की राजधानी जो थी लहासा, लहासा। अब तो तिब्बत का अलग से कोई अस्तित्व ही नहीं है, चाइना में उसको शामिल कर लिया गया। तो ये नाथुला के थ्रू हम सिल्क रोड यानी रेशम मार्ग यहाँ से जाता था। और नाथुला के थ्रू भी हम जा सकते हैं कहाँ पे, अ, जो मानसरोवर की यात्रा है वो कर सकते हैं, लेकिन यहाँ से हम नहीं जाते, लिपुलेख के थ्रू जाते हैं। दूसरा है जेलेपला। जेलेपला के थ्रू हम भूटान जा सकते हैं, आपको यहाँ पता है भूटान है, और उसके बाद लहासा जा सकते हैं। तो ये दोनों रास्ते लहासा के लिए रास्ता प्रदान करते हैं। सिक्किम में दोनों दर्रे हैं, नाथुला और जेलेपला।
अगला आता है अरुणाचल प्रदेश। अरुणाचल प्रदेश के दर्रे देखिए, पहला है बोमडिला। बोमडिला के थ्रू हम अरुणाचल प्रदेश से कहाँ जा सकते हैं, तो यहाँ पे भूटान भी आ सकते हैं और लहासा भी जा सकते हैं, तो तिब्बत भी जा सकते हैं बोमडिला के थ्रू और भूटान भी। अगला है यहाँ, जिसके थ्रू हम चीन जा सकते हैं। ये वाला चाइना वाला एरिया आपको पता है, इधर भूटान है, ये पूरा यहाँ तक चाइना फैला हुआ है। फिर है दिफू दर्रा। तो दिफू जो है ये ट्राई जंक्शन पे स्थित है, यहाँ तक तो चाइना है, इधर से म्यांमार शुरू हो जाता है, तो ये म्यांमार को भी रास्ता प्रदान करता है और इधर चाइना भी जा सकते हैं दिफू दर्रे के थ्रू, तो ये ट्राई जंक्शन पे है। फिर आता है पांगसाऊ, जो कि अरुणाचल प्रदेश को किससे कनेक्ट करता है, यहाँ पे म्यांमार से। और यहाँ पे एक जगह है असम में लेखा पानी, तो अगर एग्जाम में इस तरह से भी क्वेश्चन आ सकता है कि लेखा पानी से अगर हमें म्यांमार जाना हो तो कौन सा दर्रा आएगा, पांगसाऊ दर्रा। अगला है मणिपुर का कौन सा दर्रा, तुजू दर्रा, जो कि इंपॉर्टेंट है, भारत से म्यांमार जाने का रास्ता। तो इधर वाले दर्रे जरूर याद रखिएगा, एग्जाम में पूछे जाते हैं नॉर्थ ईस्ट के। सिक्किम का हो गया नाथुला जेलेपला, अरुणाचल प्रदेश का हो गया बोमडिला, यांगया, दिफू, पांगसाऊ, और उसके बाद मणिपुर का तुजू। तो इतने इंपॉर्टेंट थे, स्क्रीनशॉट ले, ले लीजिए। अब यहाँ पे पश्चिमी घाट के करेंगे। अब पश्चिमी घाट के दरों में मेजर तीन दर्रे हैं, एक दर्रा और है जो कि एकदम साउथ में है। तो सबसे पहले उत्तर से शुरू करते हैं, ये है थाल घाट, यहाँ पे घाट लगा लीजिएगा। ये थाल घाट किसके किसके बीच स्थित है, तो ये महाराष्ट्र वाला एरिया है, महाराष्ट्र में है। ये है मुंबई। तो मुंबई से अगर हमें नासिक जाना हो, ये हो गया मुंबई, ये हो गया नासिक, ये हो गया पुणे, तो इन्हीं तीनों को देखना है कैसे कनेक्ट होंगे। तो पहला दर्रा है यहाँ पर थाल घाट, पहले हम थाल सजा के निकले तो पहला दर्रा आ गया थाल, पहले से हमने थाल सजा के रखा है। और ये रास्ता किसके बीच है, मुंबई से लेके नासिक। उसके बाद नासिक से होते हुए यहाँ पे मध्य प्रदेश के इंदौर से होते हुए अगर हम उत्तर प्रदेश या फिर बिहार जाना चाहें तो यही वाला रास्ता है, नासिक से होके यहाँ पे इंदौर पड़ेगा। तो कह सकते हैं ये कि मुंबई से नासिक के बीच का रास्ता कौन सा है, ये थाल घाट से होके जाता है। फिर आता है दूसरा, ये है भोर घाट, भोर घाट दूसरा वाला। तो इधर नासिक हो गया, इधर पुणे हो गया। तो मुंबई से अगर पुणे जाना है तो हम इस दर्रे से होकर जाएंगे जिसका नाम है भोर घाट। तो पहले थाल सजा लिया था हमने, अब भोर में उठे हैं, थाल लेके निकलेंगे मंदिर में पूजा करने, तो ये वाली हो गया, ये वाला हो गया भोर घाट। अगला जो है एक तीसरा घाट है सबसे साउथ वाला, इसको अरेंज करने को आता है, याद रखिएगा UPPCS का अगर आप पेपर देते हैं तो उसमें अरेंज करने को आता है थाल घाट, भोर घाट, पाल घाट और एक यहाँ पे है सेनकोटा, अगर आपको नीचे तक दिख रहा होगा तो ये सेनकोटा। तो तीसरा वाला देखते हैं पाल घाट। पाल घाट में ये वाला केरल का एरिया है। पाल घाट कहाँ पे स्थित है, केरल और कर्नाटक के बीच में। केरल के एरिया में ये हो गया कोच्चि, ये हो गया कोच्चि और नीचे है तिरुवनंतपुरम। अगर आपको दिख रहा होगा तो सबसे नीचे आपको मैप देखा होगा, तो अगर इसमें नहीं दिख रहा होगा तो मैप देख लीजिएगा, तिरुवनंतपुरम। तो अगर हमें कोच्चि से लेके इधर कर्नाटक होते हुए चेन्नई तक जाना है, मान लीजिए तमिलनाडु के चेन्नई तक जाना है, तो हम किस दर्रे से होकर जाएंगे, तो यही वाले दर्रे से, पाल घाट से। तो केरल और कर्नाटक के बीच में यहाँ पे पड़ता है कोयम्बटूर, कोयम्बटूर होते हुए, कर्नाटक में पड़ता है कोयम्बटूर होते हुए अगर हमें चेन्नई तक जाना हो तो रास्ता कौन प्रदान करेगा? पालघाट। फिर यहाँ पे है सेनकोट्टा। सेनकोट्टा में से कैसे हम यात्रा करेंगे? तो अगर हमें केरल के तिरुवनंतपुरम से, यहाँ पे नीचे सबसे तिरुवनंतपुरम आता है, वहाँ से अगर हमें जाना हो मदुरई होते हुए, मदुरई कहाँ है? तमिलनाडु में। मदुरई होते हुए अगर हमें चेन्नई जाना है तो इस रास्ते से होकर जाएंगे। कौन से दर्रे से होकर? सेनकोट्टा से। तो आपको इसी क्रम में याद रखना है, पहले थाल घाट, फिर बोर घाट, फिर पाल घाट, फिर सेनकोट्टा। ये सभी किस घाट में स्थित है? पश्चिमी घाट में। पूर्वी घाट में दर्रे नहीं है क्योंकि यहाँ पे जो माउंटेन्स हैं उसमें गैप्स पाए जाते हैं, जो हमने पिछले वीडियो में बात की थी। तो इसका अगर आप स्क्रीनशॉट लेना चाहें तो ले सकते हैं क्योंकि इंपॉर्टेंट है, बाद में रिवाइज करने में हेल्प करेगा एग्जाम के टाइम पे। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Thank you so much for watching Breaktime Classes.